हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी कॉमिक वर्ल्ड में, जहां पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बैटमैन who laughs का ओरिजिन। और ये एक ऐसा विलन है जो बारबाटोस के बाद इस सारे इवेंट के लिए जिम्मेदार है। इसी ने सारे डार्क मल्टीवर्स के सारे डार्क नाइट्स इकट्ठा करके हमारे मल्टीवर्स पर हमला बोल दिया था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं अर्थ बाईस गॉथम सिटी, जहाँ पर जोकर बैटमैन को वो नजारा दिखा रहा था जो उसके रोंगटे खड़े कर देने वाला था। उसने उसके सामने एक पूरे परिवार को मार दिया, सिर्फ एक बच्ची को छोड़कर, और उस बच्ची को उसने जोकराइज कर दिया बैटमैन के सामने। और बैटमैन ये सब देखकर अपनी बंधी हुई हालत में भी उसे बांधी हुई रस्सियां तोड़कर जोकर को मारने लगता है और पीटते हुए कहता है कि तुम्हें ये सब बंद करना होगा। लेकिन जोकर ये कहता है कि भले ही तुम मुझे कितना ही मार लो, लेकिन तुम कभी भी मुझे जान से नहीं मारोगे और इस वजह से मैं ये कभी भी बंद नहीं करने वाला। और गुस्से में आकर बैटमैन आखिरकार जोकर को मार देता है और मरते वक्त जोकर के मुंह से एक टॉक्सिन बाहर निकलता है। आगे दो दिनों बाद सुपरमैन और बैटमैन कुछ बच्चों को देख रहे थे जो जोकर ने अपनी ही तरह जोकराइज कर दिए थे, जिस पर बैटमैन क्लार्क से कहता है ये लोग मर रहे हैं एक ऐसे केमिकल के जरिए जो जोकर ने इन पर टेस्ट किया है, वो इन्हें अंदर से खा रहा है, जैसे कि मुझे। ये सुनकर क्लार्क को थोड़ा अजीब लगता है, जिस पर वो कहता है तुम ठीक तो हो ब्रूस? जिस पर वो कहता है हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन जब जोकर मर रहा था तब ऐसा लग रहा था कि वो कोई प्लानिंग करके जा रहा है, ऐसा लग रहा था कि वो कोई जाल फेंक कर जा रहा है। मुझे लगता है कि उसने जो टॉक्सिन मुझ पर टेस्ट किया वो दरअसल में मुझे जोकराइज करने के लिए था। और तीन दिनों बाद हम देखते हैं बैट केव में बैट फैमिली अपनी ट्रेनिंग के दौरान ब्रूस के बिहेवियर में आए चेंज को नोटिस कर लेती है, जिस पर ब्रूस कहता है मुझे पता था कि तुम लोग ये नोटिस कर लोगे और मैं ये तुम्हें खुद बताना चाहता था, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि किसी और को पता चलने से पहले मेरी बैट फैमिली इसके बारे में आगाह कर दी जाए। और मेरी बैट फैमिली में से चार लोग जो कि तुम हो, उन्होंने ही पहले मेरे बिहेवियर में आए चेंजेस को ऑब्जर्व कर लिया। और तब बैटमैन बताने लगता है कि जोकर को मारते वक्त उसके मुंह से निकलने वाला टॉक्सिन उसके शरीर में जाने के बाद वो किस तरह से बदलने लगा। और वो ये बताता है कि पिछले कुछ दिनों से वो टॉक्सिन मेरे पूरे दिमाग को रिवायर कर रहा है, एक ऐसा कोर्स डेवलप कर रहा है जो कि बिल्कुल जोकर की तरह था। जिस पर नाइटविंग उससे कहता है अगर ऐसी बात है तो हम तुम्हें किसी प्रिजन में कैद कर सकते हैं तब तक जब तक तुम ठीक ना हो जाओ। लेकिन बैटमैन कहता है नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, बल्कि हमें कुछ और करना होगा। और तुम लोगों ने मुझे पहचान लिया जो कि किसी ने नहीं पहचाना, इस वजह से मैं वो करूंगा जो तुम में से किसी ने भी सोचा तक नहीं होगा और तुम में से कोई भी इसके लिए प्रिपेयर नहीं होगा। और वो अपने हाथ में गन लेकर सभी को मार देता है। एक हफ्ते बाद हम देखते हैं कि उसने वॉच टावर में सारी जस्टिस लीग को मार दिया था और सुपरमैन को उसने जिंदा छोड़ दिया था, लेकिन उसकी आंखें फोड़कर वो उससे बात कर रहा था, क्लार्क मैं तुमसे बहुत दिनों से एक बात करना चाहता था। मैं जब जस्टिस लीग के ट्रॉफी रूम से गुजरा तब मैंने बहुत सारे वेपन्स देखे और मुझे ये पता चला कि हमने कितने सारे वेपन्स जस्टिस लीग में लाए हैं और उनमें से बहुत सारे वेपन्स अब घायल है और मर चुके हैं सिवाय तुम्हारे। और तब वो कहता है तुम जानते हो मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे ये करना है, ये मुझे करने में मजा आ रहा है। इस पर क्लार्क उसे समझाता है तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम ऐसे हो ही नहीं। जिस पर वो लुइस और जॉन उसके सामने छोड़कर कहता है तो अपने बच्चे से ये कहकर दिखाओ कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और अपना ओल्ड सुपरमैन मैजिक चलाकर बताओ उसे कि हमेशा अच्छाई की जीत होती है। जिस पर वो कहता है नहीं, मैं ऐसा नहीं कहूंगा। जिस पर बैटमैन उसे कहता है ये हुई ना बात, और उसकी तरफ ब्लैक क्रिप्टोनाइट फेंक कर कहता है मैंने इस ब्लैक क्रिप्टोनाइट की टेस्टिंग सुपर गर्ल पर की थी, जिसकी वजह से उसने अपने ही पूरी फैमिली को टुकड़ों में बांटकर उन्हें मार दिया। और अब देखते हैं कि ये तुम पर कैसा असर करता है, और ब्लैक क्रिप्टोनाइट उस पर भी वैसा ही असर करता है जैसा सुपर गर्ल पर किया था। आगे हम देखते हैं कि अकेला बैटमैन वहां पर बैठा अपने रॉबिन से कह रहा था कोई भी चीज मुझे मार नहीं सकती, भले ही तुम आर्मीज ले आओ, विलन्स ले आओ, एलियंस ले आओ या फिर किसी भी गुस्सेल गॉड को ले आओ, लेकिन फिर भी ये कहानी मेथडिकली खत्म होगी उनके ब्लड के साथ। और जोकर सिर्फ अपने वर्ल्ड के बारे में सोचता था, लेकिन मैं नहीं, मैं उसके आगे की सोच रहा हूँ। और तभी मुझे मिला बारबाटोस, जिसने मुझे दिखाया कि डार्क मल्टीवर्स क्या है। वो हमसे कहीं बड़ा और हमसे कहीं ज्यादा ब्यूटीफुल था। डार्क मल्टीवर्स को देखकर मुझे ये पता चला कि मैं कितनी छोटी सोच रखता था और मैं उंगली पर गिरने वाले वर्ल्ड से तबाह करना चाहता था। लेकिन डार्क मल्टीवर्स देखने के बाद मुझे ये पता चला कि हम कितना छोटा सोच रहे हैं, जबकि यहाँ पर पूरा मल्टीवर्स जो कि काउंटलेस था वो हमें कब्जे में करना था। और इसके लिए मैंने डार्क मल्टीवर्स के कुछ डार्क नाइट्स की मदद ली। और आगे हम देखते हैं एक आदमी को उसने पूरी पट्टियों में और जंजीरों में जकड़ा हुआ था, जिसे वो बता रहा था कि इस सब के बावजूद भी मुझे लगता है सिर्फ ये डार्क नाइट्स काफी नहीं होंगे उस मल्टीवर्स को काबू करने में। इसके लिए मैंने कुछ अलग सोच कर रखा है, मुझे पता ही है तुम्हें देखना है और तुम इसके लिए मरे जा रहे हो। और तब वो दिखाता है अपने हाथ में थमाया हुआ एक कार्ड, जिसमें हम देखते हैं जस्टिस लीग के अल्टरनेट वर्जन्स, जिसमें से बहुत सारे हीरोज और सुपर विलन्स मिक्स करके बनाए गए थे। और जिन्हें देखकर वो कह रहा था ये है वो नाइटमेयर्स जो मल्टीवर्स को हमेशा हमेशा के लिए तबाह कर देंगे, और ये सिर्फ रुके हुए इन्वेजन करने के लिए, और वो इन्वेजन होगा मेरी कमांड पर। और तब वो उस आदमी से कहता है मैं जब ब्रूस वेन था तब मुझे लगता था कि प्लानिंग ही सब कुछ है, लेकिन मैं गलत था। मैं गलत था क्योंकि हंसी ही सब कुछ है। और अब जिसे देख रहे हो वो है बैटमैन who laughs. इसका मतलब कि मैं हूँ अब बैटमैन who wins और मैं बनूंगा बैट किंग। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म होता है।